यह नजारा अद्भुत होगा जब प्रभु राम की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी को देश के प्रधानमंत्री करेंगे। जैसे आजादी के पल के लोग साक्षी बने थे, जैसे संविधान के लोग साक्षी बने थे, वैसे ही राम मंदिर के हम लोग खुशकिस्मत हैं, हम राम मंदिर बनते हुए देखेंगे, जिसका इंतजार हमारी आपकी 500 सालों से पीढ़ियों ने किया है, यानी हमारे परदादा नगरदादा सबने किया है, लेकिन वो राम का मंदिर हमारे सामने बन रहा है। लेकिन आज की चर्चा के मुद्दे क्या है, आइए आपको बता देते हैं। बहस के आज तीन बड़े मुद्दे हैं। जिन्होंने सनातन के लिए काम किया उन्हें श्रेय मिलना क्या गलत है? मोदी का विरोध करते करते क्या विपक्ष हिंदू विरोध पे अब उतर आया है? राम मंदिर के विरोधी राम नाम जप रहे हैं, यह सियासी मजबूरी भी बन गई है क्या? आज इन तीन बड़ी चर्चा के मुद्दे पर हम चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। आइए मेहमानों से परिचय करा देते हैं। जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए विष्णु शंकर जैन का, वकील है हिंदू पक्ष के लिए। सनातन का अगर स्वर्णिम साल है तो काशी Mathura से भी आस की किरण इस व्यक्ति ने जगाई है, इसके पिताजी ने जगाई है। तो जोरदार तालियां इनके लिए और इनके पिताजी के लिए। मेरे साथ डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी हैं, भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता है, सांसद हैं और लोकप्रिय है। घर घर तक बीजेपी की बात पहुंचाने में इन्होंने बड़ा योगदान दिया है। मेरे साथ राजकुमार भाटी हैं, समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता हैं, नेता है, अपनी कुशल वाणी के लिए जाने जाते हैं। मेरे साथ विवेक श्रीवास्तव जी हैं, उनका अभिनंदन है, लेफ्ट के नेता हैं और इनके नेता हैं सीताराम येचुरी, जिन्होंने राम मंदिर में आने से इंकार कर दिया है। मेरे साथ पीस पार्टी के नेता शदाब चौहान जी हैं, उनका अभिनंदन है। तो जोरदार तालियों से अभिनंदन करिए तमाम मेहमानों का। सुधांशु त्रिवेदी जी, शुरुआत आपसे करते हैं। कहते हैं कि जो राम रच देते हैं वो हो ही जाता है आखिरकार, लेकिन अब ये 500 साल बाद मंदिर बन रहा है, लेकिन सियासी उठापटक इतनी तेज हो गई है। सैम पित्रोदा विदेश से कह रहे हैं, गांधी परिवार के करीबी, कि उनको देख के बहुत बुरा लग रहा है किस तरह से पूरा देश राम मंदिर पे अटक गया है।
देखिए, तो वही हैं जो पुलवामा के बाद बोले थे कि अगर कुछ लोगों ने किया है तो पूरे पाकिस्तान के ऊपर क्यों हम लोगों ने उसको इतना दंड दे दिया, यानी अटैक के बाद। तो वो क्या बोलते हैं वो एक अलग बात है, उसके बारे में वो बताएं। परंतु मैं एक बात बताना चाहता हूं, श्री राम जन्मभूमि का भव्य मंदिर अब आकार ले रहा है। हम तो बालक के रूप में, मैं आपको बताऊं, बहुत लोगों को नहीं ध्यान होगा, 1984 में सबसे पहले लखनऊ के बेगम हजरत महल पार्क में एक रैली हुई थी।
जी।
उसके बाद अप्रैल 1987 में ताला खुलने के बाद अयोध्या में राम की पैड़ी के ऊपर रैली हुई थी, उसमें बालक के रूप में मैं गया था।
जी।
तो हम लोग जानते हैं क्या कहते थे? हम लोग ये कहते थे कि रोम रोम में रमा है राम का पवित्र नाम, राम का ललाम धाम कैसे भूल जाएंगे।
और जन्मभूमि के लिए अनेक बार दे चुके हैं रक्त, वक्त जो पड़ा तो रक्त और भी चढ़ाएंगे। तो वहां पर कार सेवक इस बलिदान की भावना से गए थे और उस रैली में जब गीत गवाया गया था, वो भारत के समन सब्सटेंस और भगवान राम के साथ जो संबंध है उसकी वो पंक्ति थी, वो आप लोगों ने सुना होगा ना लाइन, सौगंध राम की खाते हैं हम मंदिर वहीं बनाएंगे। उसमें यह पंक्ति थी, जन जन के मन में राम रमे और प्राण प्राण में सीता है, हर हृदय की धड़कन रामायण पग पग पर बनी पुनीता है, यदि राम नहीं है श्वासों में तो प्राणों का घट रीता है, यानी खाली है। तो नरनाहर श्री पुरुषोत्तम का हम मंदिर भव्य बनाएंगे, सौगंध राम की खाते हैं हम मंदिर वहीं बनाएंगे। यह गीत था। और आपने एक बात देखी, यह सनातन का स्वर्णिम काल नहीं, यह विश्व के लिए एक स्वर्णिम काल आ रहा है। क्यों? अभी प्रधानमंत्री जी क्या बोल रहे थे? बोल सियावर रामचंद्र की जय, यानी भगवान राम के साथ सियावर रामचंद्र की जय बोला जाता है। काशी में क्या बोला जाता है? नमः पार्वती पतये हर हर महादेव। तो ये जो है शिव और शक्ति, और ये कब हुआ है? अब चांद पे भी शिव शक्ति हो गया है। इसलिए भगवान राम का इस स्वरूप में आना, ये 500 साल नहीं, ये कई हजार साल पहले की भारत की जो चेतना थी संपूर्ण विश्व को देने के लिए आया।
जी
और एक पंक्ति और कह दूं साहब, इतना आसान काम नहीं था। जब मंदिर शुरू हुआ था तो ये थोड़ी था कि ये कोई टाइटल डिस्प्यूट है जो आज लोग पहले कहते थे भैया ये बताओ राम हुए थे कि नहीं, अयोध्या ये थी कि नहीं, और यहीं पे हुए थे कि नहीं। इतना मुश्किल लगता था कि मानो पत्थर में से अंकुर उगाना हो। परंतु आज जो दिखाई पड़ा है यह अमृत काल के पहले वर्ष का, यानी अमृत काल का उषा काल है। तो मुझे अटल जी की पंक्ति याद आती है, टूटे हुए तारों से फूटे बासंती स्वर। आज वैसा ही काम है, हम लोगों ने अपने बचपन में देखा, इस जनरेशन को नहीं आइडिया होगा कितना मुश्किल लगता था। टूटे हुए तारों से फूटे बासंती स्वर, मानो पत्थर की छाती में उग आया नव अंकुर। झरे सब पीले पात, कोयल की कुहुक रात, प्राची में अरुणिमा की रेख देख पाता हूं, गीत नया गाता हूं, गीत नया गाता हूं।
जी, ये तो गीत नया गा रहे हैं, लेकिन सीताराम येचुरी जिनके नाम में सीताराम है, उन्हें राम का गीत पसंद नहीं आ रहा।
मेरे मित्र बीजेपी से सांसद हैं, क्वालिफाइड इंजीनियर हैं, इनका काम है वहाँ पे प्रश्नों को उठाना देश के लिए, चाहे इनकी अपनी पार्टी अपनी सरकार को भी हिदायत देना, सुझाव देना, क्वेश्चन करना, स्टैटिस्टिक्स के आधार पे, नौकरियों के लिए, एजुकेशन के लिए। आपने इनको बोलते हुए सुना, मुझे लग रहा था जैसे मैं किसी मंदिर के एक पंडित जी के साथ बैठा हुआ हूं। और यही खतरनाक बात होती है जब हम धर्म को राजनीति में लाने लग जाते हैं। धर्म एक बड़ा ही इमोशनल विषय होता है। धार्मिक पंक्तियां, चाहे वो कुरान की आयत हो, चाहे वो रामायण की चौपाई, उसको सुनाने के बाद भावुक कर देना एक स्वाभाविक बात हो जाती है। और उसी भावुकता में आकर के लोगों का एक्सप्लॉयटेशन होता है और हम आगे नहीं बढ़ पाते हैं।
इसलिए सांसद का कार्य प्रश्न करना है, चौपाई सुनाना नहीं। यह पहली बात हुई। हमने वामपंथियों ने डिसाइड किया, सीताराम येचुरी के पास, कॉमरेड सीताराम येचुरी जनरल सेक्रेटरी हैं सीपीएम के, अन्य वामपंथी नेताओं के पास बाकायदा एक न्योता आया कि आप आइए और राम मंदिर का ये जो हो रहा है इसमें आप सम्मिलित होइए। आदर के साथ आए, उनको भी आदर के साथ उनके साथ पेश किया गया, बिठाया गया, बातचीत हुई। बाद में निर्णय हुआ कि यदि राम के नाम को, राम के मंदिर को आप पॉलिटिसाइज करेंगे 2024 के लिए तो उसमें जाना ठीक नहीं है। कोई राम के खिलाफ नहीं है इस देश में, कोई पार्टी राम के नाम के खिलाफ नहीं है, कोई पार्टी अयोध्या के खिलाफ नहीं है।
जी जी
कोर्ट ने एक वक्तव्य दिया, कोर्ट में एक लड़ाई थी।
जी, ठीक है
एक सेकंड, 1992 के बाद जब वो ढांचा गिराया गया, इन्होंने कहा कि मंदिर का एक संघर्ष चला, कोई संघर्ष, कोर्ट में संघर्ष चला है, कोर्ट में लड़ाई चली है, आप अपनी कहानियां बंद करिए।
सर, अब अब आपने अपने जी
क्या 1992 से लेकर के आज तक आप संघर्ष कर रहे थे?
ठीक है, आपको श्रेय मिलना गलत है, आपको क्रेडिट मिलना गलत है। आप राम मंदिर के साथ तो लेफ्ट खड़ा रहा, राम मंदिर के साथ सपा खड़ी रही, राम मंदिर के साथ कांग्रेस खड़ी रही, बीजेपी कहां खड़ी रही राम मंदिर के साथ?
एक कोर्ट का निर्णय है।
पहली बात इनके मुंह से ये निकला कि चौपाई सुनाई तो ऐसा लगा जैसे मंदिर में कोई पंडित जी बोल रहे हैं, ये बहुत खतरनाक बात है, ये वर्ड कहा, मगर हैसियत नहीं है कि बोल दें कि अगर मौलाना साहब बोल रहे हैं तो बहुत खतरनाक बात है।
मैंने कुरान की आयत भी कहा,
ए, एक सेकंड, एक सेकंड, उनको बोलने
ये अंतर है, खतरनाक
मैंने कुरान की आयत भी
दीजिए, आपके
वर्ड नहीं बोला।
कहा,
बीच में नहीं बोले। विवेक जी, विवेक जी,
आपने कहा कि कोई अपने अपने टर्म पे, अब देखिए अपने अपने टर्म पे
मैंने कुरान की आयत भी कहा साथ में।
विवेक जी निवेदन स्वीकार करें,
बोलिए। आपने कहा वो बोल सकते हैं पर खतरनाक वर्ड नहीं बोला था। अब मैं बताता हूं, नाम में नहीं रखा बिल्कुल। हमारे रामायण की एक चौपाई है, बिनु सत्संग विवेक न होई, विवेक बिनु सत्संग विवेक न होई और राम कृपा बिनु सुलभ न सोई। बिना सत्संग के विवेक नहीं जागृत होता और वो भी राम की कृपा से ही मिलता। अब फैक्ट बता देता हूं विवेक जागृत करने के लिए। जब राम मंदिर बन रहा है तो विवेक जानते हैं आपका क्यों जागृत होना चाहिए। जब बाबरी ढांचा था तो भारत का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कितना था? एक बिलियन के नीचे। सोना गिरवी, महंगाई प्रचंड, बेरोजगारी प्रचंड, रुपए का डिवैल्यूएशन।
आज नहीं है, आज नहीं है।
आज अब सुनिए, उसके बाद जब खुदाई हुई और खंबे निकले, जाके चेक करिएगा 2003-4, हम उस समय first time current account surplus country, उस समय थर्ड क्वार्टर में हम
अपनी अपनी टर्न पे, अपनी अपनी टर्न पे,
ये क्या
10% की ग्रोथ रेट अटेन किए और
अपनी टर्न पे।
उसका उससे क्या रिलेशन?
फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व 100 बिलियन पहुंचा। और अब जब मंदिर बनने जा रहा है, फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कितना है? 600 बिलियन।
मेरा सवाल ये है।